Hello friends and welcome back to your favorite YouTube channel Prosecurities by your friend by your mentor Himanshu Miglani. So friends, I am finally back with the third chapter of options. I am really sorry आपको बहुत वेट कराया इसके लिए, बट इवेंचुअली सीरीज को हम कंटिन्यू करते हैं और इस वीक मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ third chapter of the option series. ठीक है, सो अगर आपने फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर नहीं देखा है तो आप क्या करें, ऊपर आई बटन में उनका लिंक गिवन है, आप जाके चैप्टर वन चैप्टर टू देखिए, तभी आपको बेसिक से समझ आएगा कि ऑप्शंस होते क्या हैं और कैसे हम इनमें काम कर सकते हैं, राइट। सो अभी इस वीडियो में मैं क्या बताने वाला हूँ, थर्ड चैप्टर में हम क्या कवर करने वाले हैं। थर्ड चैप्टर में हम कवर करने वाले हैं about the strike price, which strike price to choose. अभी बहुत से लोग जो ऑप्शंस में काम करते हैं ना, उन्हें यही नहीं पता कि स्ट्राइक प्राइस कितने टाइप्स की होती है और किस स्ट्राइक प्राइस में काम करके उन्हें बेनिफिट मिल सकता है। सो, यहाँ पे ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आपको करेक्ट स्ट्राइक प्राइस चूज करना नहीं आता, सो that means आप ऑप्शंस में कभी भी मेरे भाई प्रॉफिट नहीं निकाल सकेंगे, कभी भी, तुक्के से भी नहीं आएगा, राइट। सो आपको करना क्या है, आपको वीडियो पूरा देखना है और समझना है कि कैसे आप बेस्ट स्ट्राइक प्राइस चूज करेंगे किसी भी शेयर या इंडेक्स के अंदर ट्रेडिंग करने के लिए ऑप्शंस में स्पेसिफिकली। ठीक है माय डियर फ्रेंड्स, सो फटाफट से मैं आपको अपना प्रोवाइड करता हूँ इनसाइट, कैसे आप स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करेंगे, कौन सा स्ट्राइक प्राइस देगा आपको प्रॉफिट, चाहे बात करें हम स्टॉक्स की या इंडेक्स की। सो आप फटाफट से सामने स्क्रीन पे आ जाइए, मैं स्क्रीन लॉगिन करता हूँ और आपको बताता हूँ चीज़ें क्या है जो कि आपके है काम आने वाली। जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके आ जाइए सामने स्क्रीन पे। सो ये देखिए माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे अब हम बात करने वाले हैं किसकी, ऑप्शंस के अंदर स्ट्राइक प्राइसेस की। ठीक है, अब आपको पता है कि ऑप्शन क्या होते हैं, आप ये समझ गए हैं। लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको बताया था स्ट्राइक प्राइसेस के ऊपर ही ओपन इंटरेस्ट कैसे वर्क करता है। उस वीडियो अगर आपने मिस कर दिया है तो वो वीडियो भी देखिए। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन सी स्ट्राइक प्राइस है जो कि हम सिलेक्ट करेंगे पोजीशन बनाने से पहले। ठीक है, यानी कि अब आप एग्जाम्पल के तौर पर समझे, आप क्या है, आप एक ऑप्शन बायर हैं। हम यहाँ पे दो चीज़ें समझेंगे, एक ऑप्शन बायर की और एक ऑप्शन सेलर की। ठीक है जी, आप ऑप्शन बायर हैं। अब आप ऑप्शन बायर हैं तो आपका व्यू क्या है, अगर आप ऑप्शन बाय कर रहे हैं तो पहली चीज़ तो आप ये अंडरस्टैंड कीजिए आपके पास कितने टाइप के ऑप्शन है, कॉल ऑप्शन है और पुट ऑप्शन है। ठीक है जी, अब कॉल ऑप्शन का मीनिंग क्या है कि अगर आप बुलिश हैं तो आप कॉल बाय करेंगे, right. So say for an example हम लेते हैं यहाँ पे निफ्टी का, निफ्टी 50 क्या है आप सभी को पता है, एक बहुत ही मेजर इंडेक्स है हमारा, राइट। सो अभी फॉर एन एग्जांपल हम लेते हैं कि आज हमारे पास निफ्टी का क्लोजिंग प्राइस क्या है, 11,300। This is I am taking for an example, ठीक है, आप लोगों को समझ आए अच्छे से। सो एग्जाम्पल क्या है कि 11,300 पे हमारा क्या है, करंट मार्केट प्राइस या करंट क्लोजिंग प्राइस है निफ्टी का, ठीक है। और हम क्या कर रहे हैं, हम निफ्टी में बुलिश हैं, हमारा व्यू क्या है, बुलिश। सो हम निफ्टी में यहाँ से वन वीक का टारगेट लेके चलते हैं, राइट। हम यहाँ से वन वीक का टारगेट लेके चल रहे हैं। अब आपको पता है ऑप्शंस में, इंडेक्स में वीकली एक्सपायरीज होती है। सो हमने क्या किया, अगले वीक, कमिंग वीक का एक ऑप्शन बाय किया किया। अब वो ऑप्शन क्या होना चाहिए अगर हम बुलिश है मार्केट में, यानी कि 11,300 करंट मार्केट प्राइस है, हमारा टारगेट है मार्केट को लेके 11,600, ठीक है। अब हम क्या देख रहे हैं कि by the end of this coming expiry, Thursday जो एक्सपायरी होगी उस एक्सपायरी से पहले, यानी कि अगर आज मैं एग्जांपल के तौर पे लूं, आज है संडे, ठीक है। सो मैं ये प्लान कर रहा हूं कल से, यानी कि मंडे में एक कॉल ऑप्शन बाय करूंगा और उस कॉल ऑप्शन में मेरा व्यू क्या है, एक्चुअल में मेरा व्यू है बुलिश, ठीक है, बुलिश व्यू है। दैट मीन्स मैं कॉल ऑप्शन यहाँ पे बाय करके चलूंगा, एक कॉल बाय करूंगा। अब करंट मार्केट प्राइस आपको समझ आ गया 11,300 का है, टारगेट मेरा 11,600 है। सो आपके पास क्वेश्चन क्या है कि आप कौन सा स्ट्राइक प्राइस यहाँ पे बाय करेंगे, ठीक है। यानी कि आपके पास इंडेक्स में बहुत सारे स्ट्राइक प्राइसेस होते हैं, करंट मार्केट प्राइस से नीचे भी होते हैं, करंट मार्केट प्राइस के ऊपर भी होते हैं, और जो करंट मार्केट प्राइस है, जो हमारा स्पॉट प्राइस है, इसी स्पॉट प्राइस का भी हमारे पास स्ट्राइक प्राइस होता है। तो हम कौन सा स्ट्राइक प्राइस चूज करें जिससे हमें बेनिफिट मिले, राइट। अब हमारे पास यहाँ पे एक चीज समझने की है कि हम ये बाय करेंगे मंडे को और इसे सेल करेंगे थर्सडे को। सो हमारे पास कितने ट्रेडिंग सेशंस हैं, 4 ट्रेडिंग सेशंस हैं, यानी कि 4 ट्रेडिंग सेशंस हैं। तो इन ऑप्शंस के अंदर इन ट्रेडिंग सेशंस की ये 4 डेज का क्या होगा, टाइम वैल्यू भी होगा, राइट। अब ये बेसिक में मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको समझाया था, अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिया है सो जाके देखिए, ठीक है। सो ऑप्शंस के अंदर क्या होता है, टाइम वैल्यू होता है, ठीक है, प्रीमियम होता है। तो ये टाइम वैल्यू, इसका फॉर्मुलेशन क्या होता है, अब उस पर नहीं जाएंगे हम। हम यहाँ पे बेसिक अंडरस्टैंड करते हैं कि हमारा अब व्यू बुलिश है, मंडे को हमें एक ऑप्शन बाय करना है, सो कौन सी स्ट्राइक प्राइस हम बाय करें, कौन सी स्ट्राइक प्राइस के अंदर हमें प्रॉफिट ज़्यादा मिल सकता है। चलो जी, अब इसे कंटिन्यू करने के लिए हम यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं, ठीक है। सो इसे समझने के लिए हम एग्जाम्पल को कंटिन्यू करते हैं। 11,300 करंट मार्केट प्राइस, ठीक है, अब आपके पास क्या ऑप्शंस है फ्रेंड्स? आपके पास ऑप्शंस है, आप इससे नीचे की स्ट्राइक प्राइस भी बाय कर सकते हैं, 11,200 वाली, 11,100 वाली, राइट, और आप इसके ऊपर की स्ट्राइक प्राइस भी बाय कर सकते हैं। इवेंचुअली इसके बीच में आपके पास 11,250 वाली भी होगी एंड इसके ऊपर आपके पास क्या होगा, 11,350, 11,400 and it goes on to 11,600। ठीक है, सो अब यहाँ पे अंडरस्टैंड कीजिए, हमारे पास जो स्ट्राइक प्राइसेस होते हैं उन स्ट्राइक प्राइस के थ्री टाइप्स होते हैं। ठीक है, थ्री टाइप्स। अब ये थ्री टाइप्स को मैं बिल्कुल इजी इसी एग्जांपल के तौर पे आपको समझाता हूं। वो क्या है, अब आप कॉल्स की बात करें, हमारा व्यू क्या है, बुलिश, तो ये कॉल्स है हमारे पास। ठीक है, हम कॉल के अंदर बाइंग करेंगे बिकॉज हमारा व्यू बुलिश है, मार्केट अभी यहाँ पे है 11,300 पे, हमारा टारगेट है 11,600 तक का। सो हम कॉल बाइंग करेंगे। सो हमारे पास three types of strike prices हैं। फर्स्ट स्ट्राइक प्राइस जो कि एग्जैक्टली करंट मार्केट प्राइस है या उसके सबसे नियरेस्ट जो होता है उसे हम बोलते हैं at the money, ATM call. ठीक है जी, जिसे बोलते हैं एट द मनी। अब एट द मनी में क्या होता है, एट द मनी के अंदर अगर हम समझें तो हमारे पास यहाँ पे स्पॉट प्राइस जो है वो क्या है, 11,300 का, और आपने 11,300 का ही कॉल बाय कर लिया। सो एट द मनी में हम क्या पे करते हैं, हम प्रीमियम पे करते हैं। यहाँ पे प्रीमियम और टाइम वैल्यू होती है, यहाँ पे इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती है। ठीक है, अभी यहाँ पे मैं आपको इस एग्जाम्पल को सिंप्लीफाई करके बता दूंगा कि इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होती है। इंट्रिंसिक वैल्यू होती है जो करंट मार्केट प्राइस पे है या उसके बिल्कुल नियरेस्ट है, उसे हम कहते हैं एटीएम। अब इस करंट मार्केट प्राइस से पहले की, राइट, ये वाली 11,200, 11,100, ये स्ट्राइक प्राइस कौन सी होती है, ये सारी की सारी होती है फ्रेंड्स हमारी आईटीएम, इसे बोलते हैं हम इन द मनी। अब इन द मनी के अंदर क्या होता है, इन द मनी के वैल्यू जो होती है वो हाई होती है। वैल्यू हाई क्यों होती है, क्योंकि इसके अंदर प्रीमियम तो होता ही है, उसके साथ साथ इंट्रिंसिक वैल्यू होती है। ठीक है, अब ये इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है वो आप अंडरस्टैंड करें यहाँ पे एक एग्जांपल के थ्रू, इसी के थ्रू। अगर आपने 11,200 वाली कॉल बाय की, ठीक है, अभी मार्केट कहाँ है 11,300 पे, ठीक है, और अगर आपने 11,200 वाली कॉल बाय की तो उसमें क्या होगा, 100 रुपीस तो ये होगा इंट्रिंसिक वैल्यू, यानी कि करंट मार्केट प्राइस क्या है 11,300, और आप उससे 100 रुपये नीचे की स्ट्राइक प्राइस बाय कर रहे हैं, सो 100 रुपये तो हो गया इसके अंदर इसका इंट्रिंसिक वैल्यू। ठीक है, और जो एडिशनल होगा वो क्या होगा इसके अंदर, इसका होगा प्रीमियम या होगा इसका टाइम वैल्यू। तो हम मान लेते हैं प्रीमियम है 40 रुपीज, राइट। सो आपकी वैल्यू जो होगी 11,200 वाली कॉल की वो क्या होगी, 140 रुपीस। ठीक है जी, ये होगी क्या, ये वैल्यू होगी आपकी 11,200 वाली कॉल की अगर आप इसे परचेस करेंगे। और यही मैं एग्जांपल लूं कि आप अब क्या कर रहे हैं, 11,300 पे अभी निफ्टी है और 11,300 वाला ही आप स्ट्राइक प्राइस परचेस कर रहे हैं, कॉल परचेस कर रहे हैं। सो इसमें इंट्रिंसिक वैल्यू तो हो गई जीरो। अब आपको पे क्या करना है, सिर्फ प्रीमियम और जिसका टाइम वैल्यू है। प्रीमियम और टाइम वैल्यू क्या होगा, जो कि हमें यहां दिख रहा है 40। सो हमें यहां पे कितना रुपया पे करना पड़ेगा, अगर हम अंडरस्टैंड करें तो हमें यहां पे 40 रुपी पे करना पड़ेगा 11,300 वाली स्ट्राइक प्राइस को परचेस करने के लिए। ठीक है, सो ये हो गया आपको अंडरस्टैंड कराने के लिए कि इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू को ऐड करके हमारे पास ऑप्शन की एग्जैक्ट वैल्यू निकलती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं यहाँ पे ऊपर वाली स्ट्राइक प्राइसेस की, यानी कि आपने क्या किया था, 11,300 पे अभी स्पॉट है, 11,600 का आपका टारगेट है। सो आपने क्या किया, 11,600 वाला स्ट्राइक प्राइस का कॉल परचेज किया। अब आप देखेंगे कि 11,600 वाली स्ट्राइक प्राइस का कॉल प्राइस जो है, इसका कॉल के अंदर क्या है, प्रीमियम है। यहाँ पे एक चीज अंडरस्टैंड करना my dear friends, intrinsic value जो होती है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होती है। ठीक है, इट इज नेवर नेगेटिव. जैसे कि हमने यहाँ पे 100 रुपीज तो लिया इंट्रिंसिक वैल्यू को, अब आप कंफ्यूज मत हो जाना ये सोच के कि अगर यहाँ पे 11,400 वाली मैं स्ट्राइक प्राइस परचेस कर रहा हूँ सो दैट मीन्स 100 रुपीज मुझे मिलेंगे। नहीं मेरे भाई, ये कभी भी नेगेटिव नहीं होती है, ये हमेशा जीरो या अबव जीरो होती है, पॉजिटिव वैल्यू होती है। ठीक है, सो अगर आप यहाँ पे 11,600 वाली कॉल परचेस कर रहे हैं, सो आपको पता है 11,600 वाली की इंट्रिंसिक वैल्यू तो जीरो होगी, नेगेटिव हो नहीं सकती। अब इसके अंदर प्रीमियम और टाइम वैल्यू आप पे करेंगे। प्रीमियम हम एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं, यहाँ पे क्या है, 10 रुपी। ठीक है, सो अब आपने क्या किया, 10 रुपी पे करके यहाँ पे आपने इस कॉल को बाय किया। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको क्लियर करा रहा हूँ ये। सो एग्जाम्पल के तौर पे आपने 10 रुपीस पे ये बाय किया। सो अब इसे अंडरस्टैंड करते हैं क्लियर। क्लियर कैसे कि अब आ गया हमारे पास एक्सपायरी डे। ठीक है, आज क्या है, थर्सडे है। अब यहां से हम मंडे से थर्सडे पे आ गए, एक्सपायरी डे आ गया हमारा। अब एक्सपायरी डे पे हम देखते हैं कि हमें क्या बेनिफिट होता अगर हम 11,200 वाली कॉल बाय करते 11,300 वाली कॉल बाय करते और 11,600 वाली कॉल बाय करते, सो हमें किस में सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलता, ठीक है। सो अब यहाँ पे एक्सपायरी डे पे सबसे पहला सिनेरियो तो हम लेते हैं कि जी सिचुएशन जो थी ना वो विन विन रही। विन विन समझते हैं माय डियर फ्रेंड्स कि मतलब आपने सोचा था मार्केट 11,600 जाएगा, 11,600 जाएगा और मार्केट 11,600 रुपीस आ गया, राइट। अब आपने यहाँ पे कितना पे किया था, 140 रुपी, ठीक है जी, आपने 140 रुपी पे किया था। एक्सपायरी पे मार्केट 11,600 आ गया, यानी कि अब यहाँ पे टाइम वैल्यू जीरो हो जाएगी, प्रीमियम एक्सपायरी डे पे जीरो हो जाएगा, सिर्फ बचेगी तो इंट्रिंसिक वैल्यू, यानी कि आपने पे कितना किया था 140, आपकी पॉकेट से गया था माइनस वन फोर्टी, मिला कितना आपको 400 रुपीस, ठीक है जी। सो यहाँ पे आप अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि आपने कितना पे किया था, 140 रुपी पे किया था और आपको मिला कितना, 400 रुपीस मिला, जो कि था इसका इंट्रिंसिक वैल्यू जो बचा रहेगा। सो आपकी पॉकेट में कितना आया, लगभग लगभग आया आपके पास 260 रुपीस का प्रॉफिट, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम बात करते हैं 11,300 वाली स्ट्राइक प्राइस कि अगर 11,300 स्ट्राइक प्राइस के अंदर हमने क्या किया था, 40 रुपी पे किया था, बेनिफिट कितना मिल रहा है यहाँ पे 300 रुपीज़ का, क्योंकि हमने क्या परचेस किया था, 11,300 परचेस किया था और यहाँ से मार्केट 11,600 पे जाके क्लोज हुआ। सो 300 पॉइंट का हमें यहाँ पे गेन मिला, बिकॉज टाइम वैल्यू तो जीरो, प्रीमियम तो जीरो। अब प्रॉफिट यहाँ क्या आया हमारे पास, यहाँ भी प्रॉफिट आया हमारे पास फ्रेंड्स 260 रुपीज। चलो जी वाह वाह। अब बात कर लेते हैं यहाँ की, यानी कि आपने एक्सपेक्ट किया था मार्केट क्या करेगा, एक्सपायरी डे पे 11,600 पे क्लोज करेगा और मार्केट ने 11,600 पे ही क्लोज किया, बट आपने यहाँ पे 11,600 का कॉल परचेज किया था जिसके आपने 10 रुपये पे किए थे। अब इस कॉल का, इस स्ट्राइक प्राइस का वैल्यू क्या रह जाएगा एक्सपायरी डे वाले दिन, जीरो। और आपको क्या लॉस होगा, क्या प्रॉफिट होगा, आपको होगा 10 रुपये का घाटा। अब यहाँ पे घाटा क्यों हुआ, समझने की बात है माय डियर फ्रेंड्स। आपने तो 11,600 का स्ट्राइक प्राइस परचेज किया था ये सोच के मार्केट 11,600 आएगा और मार्केट आया, बट यहाँ पे आपको लॉस क्यों हुआ, बेनिफिट क्यों नहीं हुआ? क्योंकि आप माय डियर फ्रेंड्स ये अंडरस्टैंड करना, आपने जो स्ट्राइक प्राइस परचेस किया था उस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर जाके अगर मार्केट क्लोज होता उसके ऊपर, तो आपको बेनिफिट होता। उस स्ट्राइक प्राइस पे क्लोज हो रहा है या उससे नीचे क्लोज हो रहा है मार्केट, सो दैट मींस आपने जो 10 रुपए दिए थे वो तो जीरो होने ही है, ठीक है। सो अब ये जो स्ट्राइक प्राइस होती है जो करंट मार्केट प्राइस से दूर होती है। अब हमारा करंट मार्केट प्राइस हमने क्या लिया था, 11,300। सो 11,300 से दूर का स्ट्राइक प्राइस हमने परचेस किया था, इसे बोलते हैं हम OTM, out of the money.
राइट, ये out of the money strike price है। सो आप आगे से ध्यान रखेंगे कि अगर आप मार्केट में एक बुलिश व्यू ले रहे हैं, आपका टारगेट क्या है मार्केट में, अगर स्पॉट प्राइस 11,300 है, टारगेट 11,600 है, सो आप ज़्यादा दूर की स्ट्राइक प्राइस परचेज करेंगे या अपने टारगेट के पास की स्ट्राइक प्राइस परचेज करेंगे। सो आप क्या करेंगे, टोटल प्रीमियम पे करेंगे अपनी पॉकेट से, और जब आपका टारगेट हिट भी हो जाएगा ना, जो आपने टारगेट प्लान किया होगा, हिट होने के बाद भी, टारगेट हिट होने के बाद भी आपकी पॉकेट में प्रॉफिट नहीं आएगा। सो ये तो झोल है, ठीक है। सो अब आपको समझ आ गया कि ज़्यादा दूर की ओटीएम वाली जो कॉल्स होती हैं उसके अंदर हमें बाइंग नहीं करनी है, राइट। सो ये क्लियर हो गया। अब आपको ये डाउट सबसे ज़्यादा रहता है लोगों को, ठीक है। अब आपको आपके व्यू के अकॉर्डिंग क्या करना चाहिए था, मेरे अकॉर्डिंग तो आपको एटीएम एट द मनी को परचेज करना चाहिए था, क्योंकि एट द मनी का मतलब क्या है कि आपने स्पॉट प्राइस जो है उस प्राइस पे या उस प्राइस के सबसे जो नियरेस्ट वाली कॉल है उसे आपने बाय किया, ठीक है। अब मार्केट यहाँ से सपोज 11,600 पे क्लोज हुआ तो, तो ये सिनेरियो था। अब मार्केट यहाँ से 11,400 पे क्लोज होता तो क्या सिनेरियो होता, तो सिनेरियो देखें एक बार। सो अब हम एग्जाम्पल लेते हैं यही वाला, 11,400 पे मार्केट क्लोज हुआ, 11,200 वाला कॉल बाय किया होता, 11,300 वाला और 11,600 वाला। सो हमें किस में कितना बेनिफिट होता। सो यहाँ पे अंडरस्टैंड करने के लिए हमने क्या किया था, यहाँ पे 140 रुपी पे किया था। अब मिल कितना रहा है, जितना इन दोनों का डिफरेंस है, यानी कि इंट्रिंसिक वैल्यू मिल रहा है हमें 200 रुपीज़। सो प्रॉफिट कितना है, 60 रुपी का, राइट। अब यहाँ कितना पे किया था हमने, 40 रुपी पे किया था। मिल कितना रहा है, इंट्रिंसिक वैल्यू कितना रह गया, दोनों का डिफरेंस, यानी कि स्पॉट प्राइस से मार्केट ऊपर बंद हुआ है, सो आपको मिल रहा है 100 रुपी। सो यहाँ पे भी आपको 60 रुपी का प्रॉफिट हो गया। अब यहाँ पे आपने 10 रुपये पे किया था और मिल कितना रहा है, कुछ भी नहीं मिल रहा, क्योंकि आपने एक्सपेक्ट किया था 11,600 पे मार्केट क्लोज होगा या इससे ऊपर क्लोज होगा, मार्केट तो उससे नीचे क्लोज हुआ तो ज़ीरो, यहाँ से आपकी पॉकेट से फिर 10 रुपये चले गए, राइट। सो आपको अंडरस्टैंड कर पा रहे हो आप कि आपका व्यू क्या था, 11,600 तक जाएगा मार्केट, बट मार्केट ने तो 11,400 पे क्लोजिंग किया, तब भी आपको बेनिफिट मिला माय डियर फ्रेंड्स, ठीक है। सो ये होता है एक correct way of choosing strike price जब भी आप ऑप्शन ट्रेडिंग करेंगे, ठीक है। सो ऑप्शन ट्रेडिंग करते टाइम आपको ध्यान देना है, अगर आप ऑप्शन बायर हैं, मैंने यहाँ पे बाइंग का एग्जाम्पल लिया है, सेलर का नहीं, ठीक है। सेलिंग का एग्जाम्पल मैं आपको सेकंड पार्ट में बताऊंगा इसके, बिकॉज एक ही पार्ट बहुत लंबा हो जाएगा। So this is the first part जिसमें मैं बाइंग एग्जाम्पल बता रहा हूँ, सेकंड पार्ट में हम ऑप्शन सेलिंग की बात करेंगे। अब फटाफट से एग्जाम्पल ले लेते हैं हम एक और, जिसमें हम बात करते हैं पुट्स की। अब हम पुट कब बाय करते हैं, जब हम मार्केट में बेयरिश होते हैं, राइट। अब इसी एग्जाम्पल को मैं जल्दी जल्दी आपको समझाऊं वाइस वर्सा केस में। सो मार्केट अभी क्या है, करंट मार्केट प्राइस है 11,300। आपका व्यू है कि इस एक्सपायरी तक, यानी कि ये मंडे है और थर्सडे तक आपका व्यू है मार्केट चला जाएगा 11,000 पे, ठीक है जी। आपका व्यू है बेयरिश, मार्केट में आप बेयरिश हैं। सो अब आपने क्या किया, जब आपका व्यू बेयरिश है तो आप पुट बाय करेंगे। अब पुट बाय करने के लिए भी आपके पास क्या है, डिफरेंट डिफरेंट स्ट्राइक प्राइस है। 11,300 वाली है, 11,400 वाली है, 11,500 वाली है, 11,200, 11,100 एंड 11,000। सो अब आपने क्या किया, यहाँ पे, यहाँ पे आपने 11,300 वाला पुट बाय किया, 11,400 वाला पुट बाय किया और एक 11,000 वाला पुट बाय किया। सो अब तीनों का डिफरेंशिएशन, तीनों में क्या है, किस में ज़्यादा बेनिफिट है, उसे अंडरस्टैंड करते हैं। उससे पहले मैं आपको बताता हूं इसमें एटीएम कौन सी होगी, एटीएम स्ट्राइक प्राइस कौन सा होगा, जो कि हमारा करंट मार्केट प्राइस के सबसे नज़दीक, सबसे पास होगा। तो वो क्या है, 11,300। सो ये तो हो गया हमारा एटीएम एट द मनी। अब यहाँ पे फ्रेंड्स बात करें इन द मनी और out of the money, so वो है थोड़ा सा डिफरेंस। कॉल्स में क्या होता है, इन द मनी नीचे वाले स्ट्राइक प्राइस होते हैं, ठीक है, यानी कि करंट मार्केट प्राइस के जो नीचे है वो क्या है, in the money. But put में होता है उल्टा। उल्टा कैसे, करंट मार्केट प्राइस के ऊपर वाले जो स्ट्राइक प्राइस होंगे वो होंगे हमारे क्या, ITM strike price, in the money strike price, because intrinsic value तो इनमें होगी। क्यों होगी? क्योंकि हम बेयरिश सेगमेंट की बात कर रहे हैं, यहाँ पे मार्केट के गिरने की बात कर रहे हैं, ठीक है। और आउट ऑफ द मनी कौन सी होंगी, जो कि करंट मार्केट प्राइस से नीचे होंगी, जैसे कि ये तीनों 11,200, 11,100 एंड 11,000, ये तीनों है हमारी out of the money strike price, ठीक है। अब इस पार्ट में अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा कंफ्यूजन है तो आपको करना क्या है, वीडियो को दोबारा देखना है, क्योंकि आप वीडियो दोबारा देखेंगे तो आपको ऑलमोस्ट चीज़ें अंडरस्टैंड हो जाएंगी कि आपसे कहाँ क्या गलती होती है स्ट्राइक प्राइस पकड़ने में और वो गलती आगे रिपीट ना हो। सो एग्जाम्पल को कंटिन्यू करते हैं। अब जैसा कि मैं आपको बोल रहा था कि हमने क्या किया, 11,300 वाला पुट बाय किया, 11,400 वाला पुट बाय किया एंड 11,000 वाला पुट बाय किया। करंट मार्केट प्राइस क्या था, 11,300, हमारा टारगेट था 11,000 का। सो अब यहाँ से मार्केट ने क्या किया, पहले तो देखते हैं हमने पे कितना किया। अब देखो यहाँ पे हमने पे किया, मान लेते हैं 50 रुपी, ठीक है। ये क्या था, ये प्योरली प्रीमियम पे किया, टाइम वैल्यू पे की हमने, 50 रुपी पे किया हमने ये पुट बाय करने के लिए। और यही मैं बात करूँ 11,400 में, यहाँ पे हमने पे किया ऑलमोस्ट मान के चलिए 140 रुपी, ठीक है, अब ये प्रीवियस एग्जाम्पल से वैल्यूज में थोड़ा सा चेंज होगा यहाँ पे, क्योंकि मैं आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूँ कि यहाँ पे ये चीज़ों में चेंज होता है। अगर आप प्रीवियस एग्जाम्पल को आपने देखा सो आपके मन में एक क्वेश्चन आया होगा, अगर ऐसा है सो हमेशा मैं तो एटीएम कॉल ही बाय करूंगा, आईटीएम कॉल तो कभी बाय करूंगा ही नहीं, क्योंकि आईटीएम में मुझे पैसे भी ज़्यादा पे करने पड़ रहे हैं और आईटीएम और एटीएम का प्रॉफिट भी बराबर आ रहा है। बट ऐसा नहीं होता। आईटीएम और एटीएम कॉल प्राइसेस में क्या होता है, वेरिएशन होता है किसका, प्रीमियम का एंड उसकी टाइम वैल्यू का। ठीक है, टाइम वैल्यू तो ऑलमोस्ट सेम होती है, बट प्रीमियम प्राइस में डिफरेंस होता है। जब भी आप आईटीएम कॉल या पुट बाय करेंगे सो उसके अंदर प्रीमियम आपको कम पे करना पड़ेगा, एटीएम कॉल प्राइस में आपको प्रीमियम हमेशा ज़्यादा पे करना पड़ेगा। ठीक है, और सबसे ज़्यादा हमें ओटीएम में पे करना पड़ता है, बिकॉज ओटीएम के अंदर तो क्या होता है, दूर की कॉल बाय कर रहे होते हैं, हम दूर की पुट बाय कर रहे होते हैं और फिर भी हम पैसा पे कर रहे होते हैं। ठीक है, सो अब 11,000 वाली की मान लेते हैं हम यहाँ पे इसका प्राइस है फिफ्टीन रुपी, पंद्रह रुपये, राइट। सो अब आपने क्या किया, वन फोर्टी रुपी यहाँ पे किया, फिफ्टी रुपी यहाँ पे किया और फिफ्टीन रुपी यहाँ पे किया। मार्केट ने 11,000 पे क्लोजिंग दे दिया। चलो जी, आपका जो टारगेट था थर्सडे को हिट हो गया, आप जीत गए, आपको ऐसा लगा, बट आप जीते किस सिचुएशन में वो हम देखते हैं यहाँ पे। अब जब मार्केट 11,000 पे क्लोज करेगा, 11,400 वाला पुट आपने बाय किया था, आपको कितने रुपए का प्रॉफिट हो रहा होगा, 140 आपने पे किया था, 140 पे किया था, 400 रुपीज आपकी पॉकेट में आ रहे होंगे। सो आपको हो जाएगा टोटल यहाँ पे 260 रुपीज का प्रॉफिट। ठीक है जी, अब नेक्स्ट यहाँ पे अगर 11,300 वाला पुट अगर आपने बाय किया होता तो क्या होता, 50 रुपी आपने पे किया था अपनी पॉकेट से, आते कितने आपके पास, 300 रुपी। ठीक है, सो प्रॉफिट कितना होता है यहाँ पे आपको, प्लस होता आपका 250 रुपी, राइट। सो आप देखेंगे यहाँ पे 260 रुपीज बच रहे हैं आपको, यहाँ 250 रुपीज बच रहे हैं आपको, बट यहाँ क्या हो रहा है, अब यहाँ पे ये हो जाएगा जीरो अगेन। क्यों हो जाएगा जीरो, क्योंकि आपने बोला था मार्केट 11,000 पे क्लोजिंग करेगा या 11,000 आपका टारगेट था, टारगेट तो हिट हो गया, बट इसमें बेनिफिट कब होता, जब मार्केट 11,000 से नीचे जाके क्लोज करता। एग्जाम्पल के तौर पे अगर यहाँ मार्केट 10,950 पे क्लोज करता तो आपको यहाँ पे इधर ये आपकी पॉकेट से गए थे 15 रुपी, आपकी पॉकेट में आते कितने, 50 रुपी, 50 रुपए। सो आपको होता कितने का, रुपी 35 का प्रॉफिट, अगर मार्केट 11,000 से नीचे यानी कि 10,950 पे क्लोज होता तो। बट आपने जैसा सोचा वैसा ही हुआ, मार्केट 11,000 पे क्लोज हुआ, सो आपको कोई प्रॉफिट ही नहीं हुआ। सो ये होता है ड्रॉबैक एक दूर की स्ट्राइक प्राइस पिक करने का, राइट। सो आई बिलीव आपको ये टॉपिक अच्छे से अंडरस्टैंड हो गया होगा कि आपको कौन सा स्ट्राइक प्राइस पिक करना है मार्केट के अंदर कॉल या पुट बाय करने से पहले। ठीक है माय डियर फ्रेंड्स, So my dear friends, I hope आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। जो भी मैंने आपको बताया कि स्ट्राइक प्राइस हम कैसे सिलेक्ट करेंगे किसी भी स्टॉक या किसी भी इंडेक्स में, सो वो आपको समझ आ गया होगा। ये था हमारा इसका पार्ट वन जिसमें हम बाइंग करते हैं। ऐसे ही मैं पार्ट टू आपको प्रोवाइड करूंगा जिसके अंदर मैं बताऊंगा कि ऑप्शंस सेलिंग अगर आपने करनी हो सो उसमें आप कौन सा स्ट्राइक प्राइस चूज करके चलेंगे, वहां पे कौन सा स्ट्राइक प्राइस आपको देगा सबसे ज़्यादा हेल्प, राइट। सो अब क्या करते हैं, वीडियो करते हैं पे wind up. Video wind up करने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, बिकॉज नोटिफिकेशन आपके पास तभी आएंगे जब आप बेल आइकन प्रेस कर देंगे। और अगर आप लोग मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, लाइव मार्केट अपडेट्स देखना चाहते हैं मेरे ट्रेड्स, सो आपको क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है to open a new demat account. So नीचे थ्री ऑप्शंस गिवन है, Angel Broking, Alice Blue and Zerodha. So आप किसी के साथ भी अपना न्यू डीमैट अकाउंट रजिस्टर कर सकते हैं और मुझे अपना क्लाइंट कोड व्हाट्सअप कीजिए, मैं आपको अपने लाइव टेलीग्राम अपडेट्स वाले चैनल में ऐड कर लूँगा। ठीक है जी, सो मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and take care.